हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम आपको बताने वाले हैं साबूदाना पापड़ हम कैसे बनाए। घर पे व्रत आने वाले हैं तो मैं पापड़ पहले से ही बना के रख लेती हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ये रेसिपी आप लोग के साथ भी शेयर कर लूँ। तो इसके लिए देखिए हमने यहाँ पे एक बोल साबूदाना ले लिए हैं। इन्हें अच्छे से साफ़ पानी में पहले हम धो लेंगे। एक बार के पानी में ही साफ़ करके आप धो लें। उसके बाद जिस बोल से हमने साबूदाना लिया है उसी बोल से एक बोल हम इसमें पानी डाल लेंगे। पानी का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है तो आपके पापड़ बहुत ही परफेक्ट बनेंगे। तो एक बोल हम यहाँ पे पानी डाल लेंगे। देखिए इसी बोल से मैंने साबूदाना लिया था। अब इसे भिगोने के लिए छोड़ देंगे कम से कम छः से सात घंटे। तो पूरी रात आप इसे भिगोने के लिए छोड़ दें। तो देखिए मैंने पूरी रात भिगो दिया, कितना अच्छा सॉफ्ट हमारा साबूदाना हो गया है। अब गैस पे हमने यहाँ पे एक पतीला रख लिया है और पाँच बोल हम यहाँ पे पानी डाल लेंगे। जिस बोल से हमने साबूदाना लिया था उसी बोल से पाँच बोल आपको पानी डालना है। आपको मात्रा का सही ध्यान रखना है तो आपके पापड़ बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। एक चम्मच हम यहाँ पे साबुत जीरा डाल लेते हैं और एक छोटी चम्मच हम यहाँ पे व्रत वाला नमक डाल लेंगे। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप वैसा भी नमक डाल सकते हैं जो हम घर में खाने में इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद चम्मच से एक बार अच्छे से चला लेते हैं। उसके बाद देखिए ये भिगोए हुए साबूदाने हम यहाँ पे डाल लेंगे और हमें इन्हें जब तक पकाना है जब तक ये पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। वैसे आपको 20 मिनट का समय यहाँ पे लगेगा। तब तक हम यहाँ पे एक स्टील की प्लेट ले लेते हैं और प्लेट को अच्छे से हमें चिकना करना है ताकि जब हम इसमें से पापड़ निकालें तो वो आसानी से निकल जाए और इसमें चिपके ना। तो देखिए साबूदाने का पापड़ बनने के लिए बैटर बिल्कुल तैयार हो गया है और जल्दी जल्दी आपको गरम गरम ही ये प्लेट में डालने हैं। देखिए इस तरीके का आपका पापड़ जो हम तैयार करें बैटर ऐसा दिखना चाहिए। देखिए इसमें साबूदाने के जो दाने दिख रहे हैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिख रहे हैं। और जब आप इस घोल को तैयार करती हैं तो लगातार चम्मच से भी ज़रूर चलाते रहें ताकि ये तली ना लगे, नहीं तो जल जाएँगे और आपके पापड़ का जो टेस्ट है थोड़ा सा कड़वा आ जाएगा। और आपको गरम-गरम में ही आपको इसको प्लेट में डाल देना है, नहीं तो ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। तो देखिए प्लेट में इस तरीके से आपको डालने हैं और फैलाने नहीं है। अगर आपको ऐसे चम्मच से डाल के आप फैला देंगे तो बहुत पतले हो जाते हैं और बीच में से क्रैक हो जाते हैं और निकालते वक्त टूट भी जाते हैं। तो इसी तरीके से मैं दूसरी प्लेट में भी बना लेती हूँ, डाल लेती हूँ पापड़ का बैटर। तो देखिए घर का वह बना खाना तो हमेशा ही अच्छा होता है और साबूदाने में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। आप ये पापड़ बच्चों को भी बना के दे सकती हैं, व्रत में ही क्यों ऐसे ही बना के रख लें। आप घर में जो बच्चे बाहर के नमकीन चिप्स कुरकुरे खाते हैं, आप उन्हें पापड़ फ्राई करके देंगे तो कितना अच्छा है, उनके लिए भी हेल्दी है। और व्रत में तो वैसे भी एनर्जी चाहिए, साबूदाना बहुत ही एनर्जी देने वाला होता है। बहुत टेस्टी भी इसके पापड़ लगेंगे और हेल्दी भी बहुत ज़्यादा लगेंगे। और अच्छे से आप इन्हें दो दिन की धूप सुखा दें। ये देखिए दो दिन की धूप में मैंने इन्हें अच्छे से सूखने के लिए छोड़ दिया है।
तो आप छत में रख लें, दो दिन की धूप में बहुत अच्छे से आपके पापड़ बन के तैयार हो जाएँगे। और एक दिन अगर ये हल्के से सूख जाए तो आप दूसरी तरफ़ पलट ले। देखिए मेरे पापड़ बिल बन के बिल्कुल तैयार हो गया और गरम गरम तेल में मैं आपको इन्हें फ्राई करके भी दिखा देती हूँ। वैसे तो मैंने ये व्रत के लिए बनाए हैं, पर मैं ऐसे भी बना लेती हूँ क्योंकि बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, इतनी मेहनत भी नहीं लगती है। तो ये देखिए कितने क्रिस्पी हमारे पापड़ बन के तैयार हो गए और हमेशा आपको इन्हें तेज़ गरम तेल में ही बनाना होता है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा।